करे छौट सोर्व मुल्का स्वाकत और आघ इस वीडियो में आप लोगको बताऊंगा कि आप वॉच्टै डेल के आपको स्टीकर्स में पर कैसे अपने खुद कें स्टीकर्स को क्रियेट कर सकते हैं और वाट संट pref सकते यूजिली जो WhatsApp का स्टिकर अभी जो रिसेंट आपको मिलता है मेरे पास तो फिलाल के लिए बीटा वर्शिन है तो मुझे उसमें देखने को मिल रहा है मैंने नॉर्मली अपडेट किया तो मुझे नहीं मिला तो शायद से अगर आपके पास WhatsApp का स्टिकर अगर है तो आप अभी इसका फाइदा उठा सकते यहां पर नॉर्मली वाट्सप का जो स्टिकर है इसका जो खुद का बाइट डिफॉल्ट आपको श्टोर मिलता है तो आप वहां से स्टिकर को सेलेट कर लेते और यहां पर आप लोग को कुछ एप्लिकेशन स्प्लेश्टोर में भी अभी पिलना शुरू हो रहे हैं जहां पर वो लोग आपको श्टिकर देते अपने तरफ से और आप उसका इस्तिमाल वाट्सप के अंदर कर सकते तो अब यहांप है मैं आप लोग को बता देता हूँ कि आप अपने खुद के श्टिकर को कैसे सर्च कर सकते जो आपको पसंद आत इसके पीछे कोई background नहीं होता है तो यूजिली अगर आप जाते हैं Google में search करते हैं और उसके अंदर .png लिखते हैं जो भी अगर आपको images चाहिए होती है आप उसमें .png लिखते हैं तो जो .png फाइल होती है इसके अंदर आपको पीछे के अंदर कोई background नहीं मिलता है तो by default और यह background पहले से ही नहीं रहता है और आपको एक normal picture मिल जाती है ताकि आप उसका इस्तेमाल यहां पर कर सकते हैं तो यही फाइल को आप इसको stickers में बनाकर अपने WhatsApp में add करके stickers के द्वारा जो वो share कर सकते हैं यह चीज़ आप यहां पर कर सकते हैं दूसरी बात है कि अगर आ WhatsApp में send करनी ही तो आपको Google में जाना है, images की section में जाना है और कोई भी picture को search करना है आपकी मर्जी से मैंने diwali.png लिखाओ क्योंकि दिवाली का season चल रहा है तो आप देखिंगे बहुत सारी मुझे diwali की images मिल रही है यहां पर लेकिन इसमें background किसी में भी नहीं मिलेगा तो जो pictures होगे आप इसको WhatsApp के sticker में add कर सकते हैं इसकी link में अपने description में दिया हूँ आप वहां से जाए कि इसको download कर सकते हैं उसके बाद क्या करना है कि जो भी files आप download करते हैं images की वो सारी की सारी चीसे आपके download के folder में होनी चाहिए जी हाँ आपके phone के अंदर अगर file manager होगा तो file manager में जाना है मेरे पास ES file manager है तो मैंने अगर some for example बहुत सारी images को download कर दिया हूँ PNG वाली मैंने आपने download की folder में और वहां पे paste कर दिया आप देखेंगे मेरे पास यहाँ पे मेरे तरीकी से आपको add करना है और आप देखेंगे एक tick आ जाती है मतलब आपने successfully whatsapp के sticker में इसको add कर दिया जी हाँ उसके बात हम जाते है यहाँ पर सीधी अपने whatsapp के इंदर और यहाँ पे आप लोग उसको कैसे use कर सकते है आप देखेंगे smiley के tap में जाना है और नीचे तीसर से अभी आपने इसको whatsapp में add किया था मतलब जोल किया था तो आप देखेंगे यह वाले stickers मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहें और अभी नॉर्मली आप इसको डिरेक्ली यहाँ पर शेयर कर सकते है और यह दिवाली वाली पेंजी फाल बेद दिया जो sticker के mode में whatsapp में चले गई तो cool लगता है ना कि आपके अपनी मर्जी से आपने कुछ develop किया मर्जी से सर्च किया और मर्जी से बेज जरूरी नहीं कि whatsapp आपको जो stickers दे रहा है या आपको application प्लेश्टोर में मिल रहे है वही सी चीज़े आप बेज सकते है अपनी मर्जी से बेज सकते है और देख इसे आप अपने खुद के stickers create करके whatsapp की sticker के अंदर जो बेज सकते है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर से like करना काफी useful application है और काफी useful एक तरीका है जिससे अपनी मर्जी से आप whatsapp में भी sticker का फाइदा उठा सकते है आने वाल समय के अंदर whatsapp का sticker बहुत इस्तिमाल किया जाएगा तो अभी सही मैं आप लोगों को बता दिया कि आप इसका इस्तिमाल कर सकते और मजे यहाँ पे कर सकते मेरी तरफ से फिर से आप लोगों को एक बार happy दिवाली मिलता है आप से एक लिए वीडियो में एक नए वीडियो के सा लेकाले बाहे हां यहाहे हां वीडियो के लिए भाले जाएगा आप से एक लड़ा है अट